हेलो फ्रेंड, आप देख रहे हैं टारगेट विद Chandra Institute, मैं हूं चंद्रभान। तो जैसे हम लोगों ने RO/ARO का टेस्ट किया था भूगोल का, तो फर्स्ट पार्ट में हमने 50 प्रश्नों की बात की थी। उसी भूगोल के पार्ट टू में आज हम बाकी के जो क्वेश्चन हैं बचे हुए उनको हम यहाँ पर हल कर लेंगे। ठीक है, तो ये पार्ट टू है भूगोल का और हूबहू वैसे ही प्रश्न यहाँ पर किए जाएंगे, हम लोग प्रैक्टिस करेंगे जैसे कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, बहुत ही हेल्पफुल रहेगा ये, इसलिए इस वीडियो को इसकी बिल्कुल ना करें, पूरा के पूरे क्वेश्चन जो हैं अटेंड करें और देखें कि आप अपना आकलन करें कि आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं। तो आइए शुरू करते हैं। पचास तक हमने कर लिए थे, इक्यावन इक्यावन नंबर का क्वेश्चन है कि द्वितीय हरित क्रांति के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कर नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करिए। तो पहला दिया गया है, इसका लक्ष्य प्रथम हरित क्रांति में प्रयुक्त हो चुकी फसलों को छोड़कर अन्य फसलों के उत्पादन में वृद्धि करना था। दूसरा है, द्वितीय हरित क्रांति में पशुपालन, सामाजिक वानिकी तथा मत्स्य पालन को भी शामिल किया गया। ठीक है, तीसरा है, इसका लक्ष्य हरित क्रांति से अब तक लाभान्वित लाभान्वित न हो सकने वाले क्षेत्रों में बीज, पानी, उर्वरक एवं तकनीकी का विस्तार करना था। तो ये तीन पॉइंट है, आपको बताना है कि कौन सा सही है। यहाँ पर कूट दिए गए हैं, कूट ए ए है एक और दो सही है, कूट बी में है एक और तीन सही है, कूट सी है दो और तीन सही है और डी है उपयुक्त सभी सही है। तो यहाँ पर इसका ऑप्शन नंबर जो सी है अर्थात दो और तीन ये सही है, दूसरा और तीसरा सही है। हरित क्रांति में पशुपालन को शामिल किया गया था, सामाजिक वानिकी को भी शामिल किया गया था और इसमें उन फसलों को शामिल किया गया था जो जिनको लाभ नहीं मिल पाया था, अर्थात इन क्षेत्रों में बीज, पानी, उर्वरक, तकनीकी सबको यहाँ पर शामिल किया गया था। तो ऑप्शन सी सही होगा, दूसरा और तीसरा करेक्ट है, पहला सही नहीं है। ठीक है, आगे देखते हैं, दूसरा बावन बावनवा नंबर का क्वेश्चन है कि भारत में पश्चिम तट की तुलना में पूर्वी तट में धान का उत्पादन अधिक होता है। ये कथन कहा गया स्टेटमेंट है और इसका कारण है भारत के पूर्वी तट पर पश्चिमी तट की तुलना में अधिक वर्षा होती है। तो आपको बताना है इसका सही ऑप्शन क्या होगा। देखिए, भारत में पश्चिमी तट की तुलना में पूर्वी तट में धान का उत्पादन अधिक होता है, ये एकदम सत्य बात है। और पूर्वी तट की जब बात करेंगे, जैसे अगर हम यहाँ पर थोड़ा सा देख लेते हैं, आपको बता देते हैं, जैसे कि ये जो भारत का प्रायद्वीपीय वाला क्षेत्र है, तो ये वाला आपका पूर्वी क्षेत्र है, ये वाला, ठीक है ना, पूर्वी क्षेत्र, और ये वाला कौन सा है, पश्चिमी क्षेत्र है। तो आपको पता होगा कि इसी क्षेत्र में जो है आपका तमिलनाडु है, यहीं पर आंध्रा है, इसके बाद उड़ीसा है और पश्चिम बंगाल इसी एरिया में पड़ता है। इसको ये नीचे वाले को कोरोमंडल तट बोलते हैं। तो यहाँ पर जो है यहाँ पर चूँकि पश्चिमी जो घाट है, यहाँ से जो नदियाँ हैं इनका उद्गम यहाँ होता है और सारी की सारी बंगाली खाड़ी में जाती हैं, तो पानी जो है अधिक मात्रा में मिल पाता है। हालांकि बारिश जो है वो तो ज़्यादा नहीं हो पाती, लेकिन फिर भी नदियों की वजह से जल की पर्याप्त मात्रा उपलब्ध हो पाती है, जिसकी वजह से पूर्वी तट में धान का उत्पादन अधिक होता है। सेकंड में कारण इसका बताया गया है कि भारत के पूर्वी तट पर पश्चिमी तट की तुलना में अधिक वर्षा होती है, तो ये जो है ये सही नहीं है। बारिश तो आपके इसी पश्चिमी तट पर ही होती है, जब दक्षिण पश्चिम मानसून जाता है तो इसी पश्चिमी घाट पर टकराने के बाद सबसे अधिक बारिश जो है यही केरल वाले हिस्से पे होती है, ठीक है। उसके पश्चात बारिश यहाँ पर भी होती है लेकिन कम होती है, पश्चिमी घाट की तुलना में पूर्वी घाट में पानी बारिश कम होती है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो यहाँ पर पहला जो स्टेटमेंट है वो तो बिल्कुल सही है, लेकिन उसका कारण जो है वो सही नहीं है। तो ये कहाँ पर दिया गया है? ऑप्शन नंबर सी पे दिया गया है कि ए सही है परंतु आर गलत है, ठीक है। अगला देखते हैं, यहाँ पर कहा जा रहा है कि भारतीय शाकभाजी अनुसंधान संस्थान स्थित है, अर्थात वेजिटेबल से रिलेटेड जो रिसर्च सेंटर है वो कहाँ पर है। ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, आपको बताना है। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट होगा। और उत्तर प्रदेश में भी पूछ लिया जाए तो वाराणसी में जो है ये शाकभाजी या सब्जी अनुसंधान संस्थान केंद्र है। अगला क्वेश्चन है चौवन नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित है, ये आपको बताना है, ठीक है। Garden Reach shipyard Kolkata, Hindustan shipyard Mumbai, Cochin shipyard Tamil Nadu, Mazagon shipyard Goa, कौन सा यहाँ पर सुमेलित है ये बताना है। तो दोस्तों यहाँ पर जो सुमेलित है वो है A number, Garden Reach shipyard तो कोलकाता में है, बाकी जो है तीन ये सुमेलित नहीं है। तो अब देख लेते हैं कहाँ पर है। जैसे हम हिंदुस्तान शिपयार्ड की बात करें तो ये आंध्र प्रदेश में है, कहाँ पर है आप इसको नोट करते चलिए, ये आंध्रा में है। अगर हम कोचीन शिपयार्ड की बात करें तो तमिलनाडु में नहीं है बल्कि केरल में है। कहाँ पर है? केरल में। और मझगांव जो है शिपयार्ड वो गोवा में नहीं है बल्कि ये कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है, ठीक है। तो इस हिसाब से ये तीन जो है सुमेलित नहीं है, बल्कि पहला नंबर सुमेलित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कुछ से उत्तर चुनिए। मतलब यहाँ पर सूची फर्स्ट और सेकंड दी गई है और सुमेलित करना है, ठीक है। पचपन नंबर का क्वेश्चन है। तो अब यहाँ पर नीचे कूट भी दिए गए हैं कि कौन सा आपका सही होगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर कूट आपको दिखाई दे रहे हैं, ये ये चार कूट दिए गए हैं और इनमें से आपको बताना है, ठीक है, कौन कहाँ पर होगा। तो जैसे हम बात करें सागौन की, ठीक है, तो सागौन जो है वो आपका ज़्यादातर मध्य भारत में पाया जाता है। कहाँ पर? मध्य भारत में। सागौन मध्य भारत मतलब ए टू, ठीक है। उसके बाद जब हम देवदार की बात करेंगे तो देवदार जो है वो हिमालय के उच्च क्षेत्रों में पाए जाते हैं, ये तो आपको पता ही होगा। सुंदरी वृक्ष की बात करें तो ये सुंदरबन में है जहाँ पर मैंग्रोव पाए जाते हैं वरना, तो ये सी सी थ्री हो गया। और डी वन सिनको डी बचा तो ये सिनकोवा जो है वो हिमालय की तराई क्षेत्र में हो गया था। कूट क्या बन गया? A two B four C three D one. तो ये कूट यहाँ पर ये ऑप्शन नंबर ए सही होगा, ठीक है, देख लीजिएगा आप। अगला है किस वृक्ष को मरुस्थल का राजा कहा जाता है, ये आपको बताना है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, आपको देख लीजिए कौन सा ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा। तो ऑप्शन नंबर ए जो है खेजरी, इसे मरुस्थल का राजा कहा जाता है, ठीक है।
और अगर हम ब्यूटिया मोनोस्पर्मा की बात करें तो इसे ढाक या पलास कहते हैं और इसे जंगल की आग कहा जाता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। अगला है, कौन सा जलप्रपात कर्नाटक में अवस्थित नहीं है? जोग, शिवसमुद्रम, डुडुमा और गो, गोकक। इनमें इनमें आपको चारों बताना है कि कौन सा कर्नाटक में नहीं है। तो डुडुमा कहाँ पर है? डुडुमा आपका उड़ीसा में है। बाकी जोग, शिवसमुद्रम और गोकक जो है ये जलप्रपात कर्नाटक में स्थित है, ठीक है। अगला देखते हैं। अगला है, भारत मूलतः एक मानसूनी देश है, यह आपका स्टेटमेंट दिया गया है। कारण दिया गया है, भारत उष्णकटिबंधीय अक्षांशों के बीच स्थित है। अब उष्णकटिबंधीय अक्षांश का मतलब क्या हो गया? जैसे अगर हम कर्क रेखा की बात करें और मकर रेखा की बात करें तो इनके बीचों बीच एकदम स्थित होना चाहिए, ये यहाँ पर बात कही गई है, ठीक है। और बीच से विषुवत रेखा होती है। तो भारत मूलतः एक मानसूनी देश है, ये तो आपकी बात एकदम सही है, आपको पता भी होगा कि भारत मूलतः एक मानसूनी देश है। लेकिन भारत उष्णकटिबंधीय अक्षांशों के बीच पूरी तरीके से स्थित है, ये एकदम कन्फर्म नहीं है, क्योंकि मकर रेखा की बात करें तो मकर रेखा जो है वो नीचे से ऑस्ट्रेलिया के बीचों बीच से गई है, ठीक है। तो काफ़ी दूरी पड़ जाती है, अर्थात ये उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में पूरी तरीके से नहीं आता है। भारत हमारा जो है कर्क रेखा और पड़ती है बीचों बीच से, और उसके जस्ट अगर हम बात करें भारत के एकदम कन्याकुमारी से तो उसके बहुत ही नीचे से जो है वो आपकी भूमध्य रेखा जाती है, तो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में नहीं पड़ता। तो इस हिसाब से कथन सही है, बट कारण उसका गलत है। तो इस हिसाब से कौन सा सही हो जाएगा? ए सही किंतु आर गलत, बी नंबर। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? नुमालीगढ़ असम, बरौनी बिहार, नागापट्टनम तमिलनाडु और नूनमाती गुजरात। ये आपको बताना है कि इसमें से कौन सा सुमेलित नहीं है, ठीक है। तो आपने पढ़ा होगा नुमालीगढ़ जो है वो असम में है, सही है। बरौनी बिहार ये आपको पता ही होगा, ये भी सही है। नागापट्टनम नाम से पता चल रहा है कि तमिलनाडु में होगा। नूनमाती जो है वो गुजरात में नहीं है, बल्कि ये कहाँ पर है? ये असम में है। याद रखिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। ये नूनमाती कहाँ पर है? असम में है। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट। अगला क्वेश्चन है कि परमाणु ऊर्जा उत्पादन हेतु किस स्थान पर भारी जल संयंत्र स्थापित नहीं है? तो हमारे भारत में कई परमाणु ऊर्जा उत्पादन केंद्र हैं, तो इसमें से बताना है कि कहाँ पर जो है वो स्थित नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो है कैगा यहाँ पर उपस्थित नहीं है, ठीक है। इस यहाँ पर जल संयंत्र, भारी जल संयंत्र स्थापित नहीं है। यहाँ पर कैगा में जो है आणविक संयंत्र है, ठीक है, आणविक वाला, अणु वाला। लेकिन यहाँ पर जो है वो जल संयंत्र, भारी जल संयंत्र नहीं है। तो यहाँ पर आपका तालचेर में है, हजीरा में है, कोटा में है, व था, कोटा व थाल में है। हजीरा की बात करेंगे तो कहाँ पर है? ये आपका दोस्तों गुजरात में है, याद रखिए, नोट कर लीजिए इसको, हजीरा गुजरात में है। अगर कोटा की बात करेंगे तो कोटा कहाँ पर है? राजस्थान में है, है ना, कोटा राजस्थान में है, चंबल नदी किनारे। उसके बाद अगर हम तालचेर की बात करते हैं तो तालचेर कहाँ पर है? उड़ीसा में। तालचेर कहाँ पर है? उड़ीसा में, नोट करते जाइए। तो ये जो है, अगर हम कैगा की बात करेंगे तो परमाणु विद्युत संयंत्र कर्नाटक राज्य में स्थित है। कहाँ पर है ये? कर्नाटक में, लेकिन भारी जल से संबंधित ये नहीं है। अगला देखते हैं, Indian Institute of Ecology and Environment कहाँ पर स्थित है? ये एक संस्थान के बारे में पूछा जा रहा है। तो ये दोस्तों स्थित है आपका दिल्ली में। कहाँ पर है? दिल्ली में, ऑप्शन नंबर डी। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1980 ईस्वी में इसकी स्थापना हुई थी, Indian Institute of Ecology and Environment. अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से असुमेलित युग्म का चयन कीजिए, अर्थात जो असंगत है। विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? 16 सितंबर। विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? आपका 22 अप्रैल। विश्व वानिकी दिवस जो है वो 22 मार्च को नहीं बल्कि 21 मार्च को मनाया जाता है। कब? यहाँ पर 22 की जगह पर क्या होना चाहिए? 21 मार्च होना चाहिए। और विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई आपको पता होगा, तो ऑप्शन नंबर सी सुमेलित नहीं है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा एक अजैविक घटक है? ठीक है, ये आपको बताना है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो कैसा है? जैविक है। उत्पादक कौन होते हैं? पेड़ पौधे होते हैं, तो ये अजैविक घटक नहीं है, बाकी अजैविक हैं। अगला क्वेश्चन है चौंसठ नंबर, सूची फर्स्ट को सेकंड से सुमेलित करना है, तो आप सूची देखिए और बताइए सुमेलित करके कि कौन सा ऑप्शन नंबर होगा। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम हाथी परियोजना की बात करें, देखिए बाघ परियोजना आपको पता होगा सी का वन उन्नीस सौ तिहत्तर, अगर आपने थोड़ा सा भी पढ़ा होगा तो ये वाला तो ज़रूर आपको पता होगा। ठीक है, अगर हम हाथी परियोजना की बात करें तो हाथी परियोजना कब हुई थी? उन्नीस सौ बानवे में, तीसरा इसका हो जाएगा। ठीक है, लाल पांडा की अगर बात करेंगे तो उन्नीस सौ छियानवे, लाल यानी बी का हो जाएगा फोर, बचा डी, तो डी का कौन सा हो जाएगा? टू। तो इस हिसाब से कौन सा बना जा करके ए थ्री बी फोर, तो ए थ्री बी फोर किस नंबर पे है? ऑप्शन नंबर सी पे है, तो ये सी वाला सही हो जाएगा, A three B four C one D two, right. आगे देखते हैं अगला, एक जलीय जीव की सेहत ज्ञात करने के लिए किसकी गणना की जाती है? घुली घुली हुई ऑक्सीजन की, कि घुली हुई फ्लोरीन की, कि घुली हुई मीथेन की, घुली हुई कैल्शियम की? तो आपको बताना है इसका कौन सा सही होगा। तो घुली हुई ऑक्सीजन, ऑब्वियसली जो यही होगा कि घुली हुई ऑक्सीजन जो है उससे पता चले जाएगा कि उस जल में रहने वाले जीवों को पर्याप्त ऑक्सीजन मिल पा रही है, नहीं मिल पा रही है। ठीक है, इससे हम उनके स्वास्थ्य की जानकारी कर सकते हैं। अगला है, पारिस्थितिक तंत्र में विभिन्न पोषण स्तर में ऊर्जा स्थानांतरण का नियम कहलाता है। तो क्या कहलाता है ये यहाँ पर पूछा जा रहा है। ऊर्जा संरक्षण का नियम, ऊर्जा ह्रास का नियम, ऊर्जा स्थानांतरण का दस प्रतिशत नियम, ऊर्जा स्थानांतरण का दस सौ प्रतिशत नियम। तो इसका आपने पढ़ा होगा, परिस्थिति पारिस्थितिकी अगर पढ़ा है आपने पर्यावरण, तो वहाँ पर आपने पढ़ा होगा कि ऊर्जा स्थानांतरण का दस प्रतिशत का नियम लगता है। वहाँ पर धीरे धीरे ऊर्जा जो है घटती चली जाती है, है ना। जैसे उत्पादक से जो है प्राथमिक जो उपभोक्ता होते हैं उनको मिलती है, फिर द्वितीयक को, फिर तृतीयक को। तो इस तरीके से जो है ऊर्जा जो है वो दस प्रतिशत का नियम यहाँ पर लगता है, दस प्रतिशत के हिसाब से आगे बढ़ती है। ठीक है, तो इस चीज़ को याद रखिए। और इसको दिया किसने था? लिंडमैन ने दिया था। ठीक है, इस नियम को। अगला है, मॉन्ट्रियल सम्मेलन उन्नीस सौ सत्तासी में कौन सा बड़ा फैसला लिया गया था? चार ऑप्शन दिए गए हैं, आपको बताना है कि कौन सा सही होगा। तो ऑप्शन नंबर ए सही होगा, विकसित देश वर्ष 2000 तक पूरी तरीके से सीएफसी उत्पादन पर प्रतिबंध लगाएंगे। और ये सीएफसी जो गैस है वो वो कहाँ से निकलती है? ज़्यादातर रेफ्रिजरेटर जो होता है, फ्रिज, वहाँ से जो गैस निकलती है वो सीएफसी होती है। और ये ओजोन परत को जो है नष्ट करती है। ओजोन में छिद्र जो हुए हैं वो सीएफसी गैस की वजह से ही हुए हैं। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर जो है ए सही होगा। इसके बाद अगला है, विश्व वन्यजीव कोष का प्रतीक चिन्ह क्या है? शेर, सफ़ेद पांडा, हॉर्नबिल या सफ़ेद भालू। ये पता होगा, सिंपल है, इसका प्रतीक चिन्ह सफ़ेद पांडा होगा। अगला देखते हैं, कुछ वर्ष पहले तक गिद्ध भारतीय देहातों में आमतौर पर दिखाई देते थे, ठीक ना, कभी कभी दिख जाते थे, किंतु आजकल कभी कभार ही नजर आते हैं। इस स्थिति के लिए उत्तरदायी क्या है? नवीन प्रवेशी जातियों द्वारा उनके नीड़ स्थलों का नाश, गो पशु मालिकों द्वारा रुग्ण पशुओं के उपचार हेतु प्रयुक्त एक औषधि, है ना, और उन्हें मिलने वाले भोजन में कमी, उनमें व्यापक दीर्घस्थायी तथा घातक रोग। तो इसका सही ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, जो गो पशु लोग हैं या जो जानवरों को पालते हैं, भैंस और गायों को पालने वाले जो लोग होते हैं, किसान, वो उनको जब वो बीमार हो जाते हैं तो एक दवा जो है काफ़ी दी जाती है, डाइक्लोफेनाक। तो डाइक्लोफेनाक नाम की दवा जब उन पशुओं को दी जाती है और वो पशु अगर मर गए तो उन पशुओं को जब फेंक दिया जाता है तो वो गिद्ध खाते थे, तो वो दवा जो है गिद्धों में चली जाती थी। तो ऐसे में क्या हुआ कि गिद्ध जो हैं, गिद्ध की किडनी ख़राब, वो बीमार, वो गिद्ध गिद्ध धीरे धीरे ख़त्म होने लगे, तो ऐसे कमी आई। तो डाइक्लोफेनाक जो दवा है वो इसका एक जो है कारण बनती है। तो ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला है, निम्नलिखित में से प्राथमिक प्रदूषक का सही विकल्प क्या है? तो प्राथमिक प्रदूषक, देखिए प्रदूषक दो प्रकार के होते हैं, प्राथमिक और द्वितीयक। तो प्राथमिक, अब आप पहले समझ लीजिए कि प्राथमिक प्रदूषक क्या होते हैं। प्राथमिक प्रदूषक वे प्रदूषक होते हैं जो प्राकृतिक या मानवीय क्रियाकलापों द्वारा सीधे निष्कासित होते हैं, जैसे कि सल्फर डाइऑक्साइड हो गई आपकी, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड हो गई, कार्बन डाइऑक्साइड हो गई, कार्बन मोनोऑक्साइड हो गई, प्लास्टिक है, डीडीटी है, तो ये सारी चीज़ें क्या क्या हैं, ये प्राथमिक प्रदूषक में है जो डायरेक्ट जो है प्रकृति से आते हैं। जैसे हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, है ना, प्लास्टिक हम लोग बाहर फेंक देते हैं, तो ये प्राथमिक प्रदूषक है। द्वितीय प्रदूषक में क्या है कि सल्फर डाइऑक्साइड जैसे हो गया, S two S O four हो गया, एन एस ओ थ्री हो गया, अमोनिया हो गया, ओजोन हो गया, स्मॉग हो गया, तो ये द्वितीयक में आते हैं। तो यहाँ पर आपको बताना है कि प्राथमिक प्रदूषक का सही विकल्प कौन सा है, ये बताना है। तो मैंने जैसे बताया प्लास्टिक और कार्बन मोनोऑक्साइड, तो इस हिसाब से आप जान ही गए होंगे कि ऑप्शन नंबर ए जो है करेक्ट होगा। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा पिरामिड सदैव सीधा होता है, ठीक है, तो ऊर्जा का पिरामिड जो है वो सदैव सीधा होता है, बाकी तो आपके उल्टा हो सकते हैं लेकिन ऊर्जा का पिरामिड सदैव सदैव सीधा होता है, राइट। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान कहाँ पर है, अर्थात नीरी कहाँ पर अवस्थित है? तो ये आपको पता होगा कि नागपुर में अवस्थित है, अधिकतर लोगों को ये पता होगा। उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में इसकी स्थापना हुई थी। कब हुई थी? उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में इसकी स्थापना हुई थी नीरी की, राइट। अगला देखते हैं, द फ्यूचर we want नामक शीर्षक से जारी घोषणा पत्र का संबंध किससे है? इसका संबंध दोस्तों है रियो प्लस ट्वेंटी सम्मेलन से, ठीक है। तो रियो प्लस ट्वेंटी सम्मेलन के बाद विश्व के प्रतिनिधियों द्वारा एक संयुक्त घोषणा पत्र जारी किया गया था, इस पर सहमति व्यक्त की गई थी और उसका नाम क्या था, उसका शीर्षक था द फ्यूचर वी वांट, ठीक है, द फ्यूचर वी वांट इसका शीर्षक था, तो ऑप्शन नंबर डी। अगला है, किस राज्य की कैबिनेट ने ई कचरे का निपटान करने के लिए देश के पहले ई वेस्ट इको पार्क को मंजूरी प्रदान की है? तो इस तरीके का पार्क जो है वो दिल्ली पे स्थापित किया गया है, ठीक है, दिल्ली पे है ये। और भारत जो है ई ई कचरे का तीसरा बड़ा उत्पादक है, याद रखिए। ई कचरा क्या होता है? ई कचरा का मतलब जो इलेक्ट्रॉनिक सामान है उनको जब जैसे मोबाइल है आपका ख़राब हो गया, बहुत सारे कलपुर्जे हो गए, तो ये सब फेंक दिए जाते हैं, तो ये ई कचरा कहलाता है। तो ई कचरे में जो है इसके लिए वेस्ट इको पार्क बनाया गया है दिल्ली में, और भारत तीसरा देश है दुनिया में सबसे अधिक जो ई कचरा करता है, ठीक है। अगला हम लोग देखते हैं सेवेंटी फाइव नंबर, मनरेगा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। पहला है मनरेगा के लिए लोकपाल ऐप को अमित शाह ने लॉन्च किया है, और दूसरा है यह ऐप ई गवर्नेंस की ओर एक कदम है जो लोकपाल को पारदर्शी और जवाबदेह तरीके से अपने कर्तव्यों का पालन करने में मदद करता है। इन दोनों में से बताना है कि कौन सा कथन आपका सही है, ये यहाँ पर बताना है। तो दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करें लोकपाल ऐप की, तो लोकपाल ऐप जो है इसको हमारे देश के जो केंद्रीय ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्री हैं गिरिराज सिंह, ठीक है, इन्होंने 24 फरवरी 2022 को लॉन्च किया था लोकपाल ऐप को। तो इस हिसाब से पहला जो आपका ये नंबर है, पहला कथन है, ये तो ये तो गलत हो गया, अमित शाह ने नहीं बल्कि गिरिराज सिंह ने लॉन्च किया। हाँ, ये लोकपाल ऐप जो है वो ई गवर्नेंस की ओर एक कदम है और ये एकदम करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो ऑफ इसमें केवल दूसरा वाला सही होगा, तो ऑप्शन नंबर बी केवल दो सही होगा।
ठीक, छिहत्तर नंबर, हाल ही में जल शक्ति अभियान कैच the rain 2022 अभियान का शुभारंभ किसने किया है? तो गजेंद्र सिंह शेखावत, नरेंद्र मोदी, रामनाथ कोविंद, अमित शाह। ठीक है, तो यहाँ पर जो है इस कैच the rain 2022 का जो शुभारंभ है वो तत्कालीन राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के द्वारा किया गया था। कहाँ पर? दिल्ली में। याद रखिए कैच the rain important है। ये कुछ करंट अफेयर के क्वेश्चन है जो मुझे लगे कि प्रासंगिक हैं आपके लिए, उनको मैंने रख दिया है। बाकी कुछ करंट अफेयर्स के क्वेश्चन ऐसे थे जो अप्रासंगिक थे वर्तमान समय को देखते हुए, इसलिए मैंने उनको यहाँ पर नहीं लिया है। आपको पता है कि RO/ARO में सामान्य ज्ञान के कुल मिलाकर के 140 प्रश्न होते हैं, जिसमें से 10 से 15 प्रश्न के करीब जो हैं रीजनिंग के होते हैं उस पर, और पंद्रह बीस करंट अफेयर के होते हैं। तो मैंने करंट अफेयर के चूँकि अप्रासंगिक मुझे लगे इसलिए मैंने उनको नहीं लिया है। ठीक है, इस बात को आप याद रखिए। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड सेबी की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? आपने अगर करंट अफेयर पढ़ा होगा, इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है, माधव माधवी पुरी बुच, इनको बनाया गया है और इन्होंने अजय त्यागी का स्थान लिया है। ये पहली महिला प्रमुख हैं, ये भी याद रखिए। और सेबी जो है वो एक वैधानिक निकाय है जिसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठासी में हुई थी, ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अगला है अठहत्तर नंबर, किस दशक से भारत की जनसंख्या वृद्धि दर में निरंतर घटने की प्रवृत्ति दिखाई देती है? ये आपका जो है जनसंख्या और नगरीकरण का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही होगा, उन्नीस सौ इकहत्तर। ठीक है, अब इसको थोड़ा सा जान लेते हैं। उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ इकहत्तर के दशक में सबसे अधिक वृद्धि हुई थी कितनी? चौबीस दशमलव आठ जीरो प्रतिशत। याद रखिए डाटा, चौबीस दशमलव आठ जीरो प्रतिशत जो है उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ इकहत्तर के दशक में सब सर्वाधिक जो है दशकीय वृद्धि दर हुई थी। उसके बाद धीरे धीरे निरंतर घटना शुरू हो गई। तो अब इसको कैसे समझते, निरंतर कैसे घटेगी देख लेते हैं। जैसे मैंने आपको बता ही दिया उन्नीस सौ इकसठ से इकहत्तर के बीच में, ठीक है, चौबीस दशमलव आठ जीरो। अब हम जब बात करेंगे उन्नीस सौ इकहत्तर से, अब उसके आगे क्या आएगा, उन्नीस सौ इकहत्तर से आएगा इक्यासी, है ना। तो इस समय क्या हुआ, चौबीस दशमलव छः छः, कितना हुआ, चौबीस दशमलव छः छः, तो घटा ना। फिर हम उन्नीस सौ इक्यासी से उन्नीस सौ इक्यासी से जब हम इक्यानवे की बात करेंगे तो उन्नीस सौ इक्यासी से इक्यानवे में क्या हुआ, तेईस दशमलव आठ सात। देखिए यहाँ पर घटता हुआ प्रति हो रहा है, ठीक है। इसके बाद फिर क्या आएगा, उन्नीस सौ इक्यानवे से फिर कितना आएगा आपका दो हज़ार एक, तो दो हज़ार एक तक जो है कितना हुआ, ये हुआ इक्कीस दशमलव पाँच चार, इक्कीस दशमलव पाँच चार प्रतिशत, है ना। तो अब हम यहाँ पर देख रहे हैं कि निरंतर जो है वो घट रहा है। और अगर हम बात करें 2001 से 2011 का जो दशक है, चूँकि 2011 के बाद जनगणना हुई नहीं है, तो यहाँ पर जो दशकीय वृद्धि दर हुई थी वो है सत्रह दशमलव सात प्रतिशत। तो याद रखिए आपने देखा कि निरंतर जो है उन्नीस सौ इकसठ से घटना शुरू हुई, तो उन्नीस सौ इकसठ से इकहत्तर का जो दशक था वहाँ सबसे अधिक वृद्धि दर हुई थी, उसके बाद लगातार घट रही है। अगला देखते हैं, नीचे दिए गए राज्यों में से किसका लिंगानुपात राष्ट्रीय लिंगानुपात से कम है। तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि राष्ट्रीय लिंगानुपात कितना है, नौ सौ तैंतालीस, नाइन फोर थ्री प्रति हज़ार पुरुषों पर, ठीक है। ये क्या होता है, नौ सौ तैंतालीस महिलाएं प्रति हज़ार पुरुषों पर, ऐसे देखा जाता है। तो ये लिंगानुपात है, राष्ट्रीय लिंगानुपात। अब आपको बताना है कि यहाँ पर राष्ट्रीय लिंगानुपात से किन राज्य का जो है लिंगानुपात कम है, ये देखना है, ठीक है। तो अब एक एक को देख लेते हैं। जैसे आपको राष्ट्रीय तो पता चली गया। अब हिमाचल प्रदेश की अगर बात करें तो हिमाचल का कितना है, नौ सौ बहत्तर, तो ये तो राष्ट्रीय से अधिक हो गया। उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड का है नौ सौ तिरसठ, तो ये भी जो है राष्ट्रीय से अधिक हो गया। मणिपुर की बात करेंगे तो मणिपुर का है नौ सौ बानवे, इसका बहुत अच्छा है, तो ये भी, ये तो बहुत अधिक है। अरुणाचल प्रदेश की बात करेंगे तो इसका जो है नौ सौ अड़तीस लिंगानुपात है, तो ये राष्ट्रीय लिंगानुपात से कम है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, ठीक है। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। 2001 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या का चार दशमलव एक प्रतिशत दिव्यांग है, तो ये जो है सही नहीं है। अगर हम दिव्यांगों की संख्या की बात करें तो यहाँ पर दो दशमलव एक होना चाहिए, ठीक है। तो इस हिसाब से ये जो है ऑप्शन नंबर ए इनकरेक्ट हो जाता है। अब बताना कौन सा है, सही बताना है। अब 2001 की तुलना में 2011 में जनसंख्या घनत्व में सतहत्तर की वृद्धि हुई थी, तो ये गलत हो गया। कैसे? क्योंकि 2001 में जो थी जनघनत्व था 325 था, और 2011 की जनगणना जब आप पढ़े होंगे तो जनघनत्व कितना है तीन सौ बयासी, तो तीन सौ बयासी में से आप जब 25 घटाएंगे तो कितना आएगा, सत्तावन आएगा, ना कि सतहत्तर आएगा, ठीक है, सत्तावन आएगा ना कि सतहत्तर आएगा। तो याद रखिए ये भी जो है गलत हो गया, तो ये भी गलत हो गया और ये भी गलत हो गया। अब हम सी की बात करेंगे, 2011 की जनगणना रिपोर्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश की साक्षरता दर आंध्र प्रदेश से अधिक है। तो दोनों की देख लेते हैं, तो उत्तर प्रदेश की अगर हम यूपी की बात करें तो यूपी की जो साक्षरता दर है वो सड़सठ दशमलव सात, ये आपने पढ़ा होगा, ठीक है। अगर हम आंध्रा की बात करें, ठीक है, हम आंध्रा की बात करें तो आंध्रा की है सड़सठ, अर्थात थोड़ा सा यूपी से कम है। तो ये, ये जो स्टेटमेंट है ये सही है, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अब अगर आपको डी नहीं भी पता है तो आप ऑप्शन नंबर सी कर सक, सही कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर ये सही दिया गया है। डी देख लेते हैं, 2011 की जनगणना रिपोर्ट में सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर वाला राज्य नागालैंड है, ये कहा जा रहा है, तो ये गलत है। सर्वाधिक दस की वृद्धि दर वाला जो है केंद्र शासित प्रदेश है दादरा एवं नागर हवेली, और न्यूनतम में अगर पूछा जाता तो नागालैंड होता, तो इस हिसाब से ये भी गलत है, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्य की जनसंख्या अन्य तीन से अधिक है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको चार राज्य दिए गए हैं, उड़ीसा, असम, केरल, झारखंड, आपको बताना है। तो ऑप्शन नंबर जो है यहाँ पर ए सही होगा, उड़ीसा। उड़ीसा की जो जनसंख्या है वो कितनी है, लगभग चार करोड़। कितना है, लगभग चार करोड़, ठीक है, चार दशमलव एक नौ करोड़। आप ऐसे डाटा लिख लीजिए। असम की अगर बात करें तो तीन दशमलव कितनी है, एक दो करोड़, ठीक है। अगर हम केरल की बात करें तो केरल की है तीन दशमलव तीन चार, तीन दशमलव तीन चार करोड़। और झारखंड की अगर बात करें तो तीन दशमलव दो नौ, तीन दशमलव दो नौ करोड़। तो इस हिसाब से देखा जाए तो उड़ीसा की इन चारों विकल्पों में उड़ीसा की जो है जनसंख्या सबसे अधिक होगी। वैसे यूपी की सबसे अधिक जनसंख्या है ना, आपको पता भी होगा। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक आबादी वाला जिला कौन सा है, प्रयागराज। एकदम करेक्ट आंसर है, ये एकदम सही है। अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश का लिंगानुपात 918 नहीं है, तो हाँ 918 नहीं है, इसका मतलब ये बी नंबर भी सही हो जाएगा। क्यों? क्योंकि कितना है, 912 है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी देखते हैं, 2001 से 2011 के दौरान उत्तर प्रदेश के लिंगानुपात में 14 की वृद्धि हुई है। ठीक है, और उसके बाद यहाँ हम देखते हैं option number D, Uttar Pradesh की नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत चौबीस दशमलव तीन है, तो ये गलत हो गया। नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत है बाईस दशमलव तीन, न कि चौबीस दशमलव तीन। तो इस हिसाब से हम देखेंगे कि यहाँ पर जो है ये डी वाला गलत हो गया, बाकी तीन आपके करेक्ट आंसर। तो सही कौन सही कौन सा नहीं है, इसमें पूछा जा रहा है कि कथन सही नहीं है, तो डी नंबर सही नहीं है। अगला है, उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक एवं न्यूनतम साक्षरता दर वाला जिला है, तो सर्वाधिक में गौतम बुद्ध नगर हो जाएगा और न्यूनतम में श्रावस्ती हो जाएगा, याद रखिए। अगला है चौरासी नंबर, अनुकूलतम जनसंख्या सिद्धांत के प्रवर्तक कौन थे? डार्विन, माल्थस, एडविन केनन या एडम स्मिथ। ठीक है, तो ब्रिटिश जो एडविन केनन हैं वो अनुकूलतम जनसंख्या सिद्धांत के प्रवर्तक थे। तो ये स्टैटिक्स का क्वेश्चन है, आप इसको रट्टा मार लीजिए। अगला है, निम्न में से किस राज्य की जनसंख्या में नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत अधिक है? केरल, मिजोरम, गोवा, तमिलनाडु। अब अंदाज़ा लगाइए कि किसका आपका अधिक हो सकता है। तो गोवा चूँकि बहुत पहले से विकसित था, ये भले ही छोटा है लेकिन यहाँ पर जो है शहरीकरण ज़्यादा है, नगरीकरण ज़्यादा है, तो यहाँ का जो नगरीकरण है वो बासठ दशमलव छः प्रतिशत है। ठीक है, यहाँ की जनसंख्या का बासठ दशमलव छः प्रतिशत जो है नगरी नगरीय जनसंख्या है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाता है। अगला देखते हैं कि निम्न केंद्र शासित प्रदेशों में न्यूनतम नगरीय जनसंख्या वाला प्रदेश कौन सा है, ये आपको बताना है, न्यूनतम नगरीय वाला। ठीक है, तो अधिकतम की अगर बात करेंगे तो सर्वाधिक नगरी कौन सा है? दिल्ली इसमें सर्वाधिक हो जाएगा। दिल्ली के अगर प्रतिशत देखा जाए तो सत्तानवे प्रतिशत के ऊपर जो है नगरीय यहाँ पर जनसंख्या है। लेकिन कम की बात करेंगे तो लक्षद्वीप जो है, लक्षद्वीप बहुत ही कम नगरीय है। अगला देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। बाराबंकी, बदायूं, रामपुर जनपदों में मेंथा तेल उद्योग स्थापित होता है, तो ये सही है। बाराबंकी में मेंथा तेल की शुद्धता की जांच हेतु fragrance and flavour development centre की स्थापना की गई, ये सही नहीं है क्योंकि बाराबंकी में ये नहीं है बल्कि ये कन्नौज में है। ठीक है, ये कहाँ पर है? कन्नौज, उत्तर प्रदेश का एक जिला कन्नौज। यहाँ पर जो है मेंथा तेल की शुद्धता की जांच होती है, इसके लिए fragrance and flavour development centre की स्थापना की गई। तो इस हिसाब से स्टेटमेंट फर्स्ट जो है वो सही है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला है, निम्नलिखित घरानों में से कौन सा एक सितार वादन के लिए विशेष तौर से जाना जाता है? शाहजहांपुर घराना, अजराड़ा घराना, इटावा घराना या उपयुक्त सभी, ये आपको बताना है, इसका सही क्या होगा। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी सही होगा, इटावा घराना, जिसे गौरी घराना भी कहा जाता है। याद रखिए, इसको नोट कर लीजिए, गौरी घराना भी इटावा घरानों को कहा जाता है। और इसके जो सितार वादन के जो विशेषज्ञ लोग हैं, जैसे इनायत खां की बात करें, विलायत खां की बात करें, इमदाद खां है, ध्रुव तारा जोशी है, तो ये लोग कुछ हैं जो कि प्रसिद्ध हैं सितार वादन के लिए, इटावा घराना से ही संबंधित हैं ये लोग। ठीक है, तो इटावा घराना किसके लिए जाना जाता है? सितार वादन के लिए। अगला है रोजा ताप विद्युत परियोजना की स्थापना कहाँ की गई थी? बरेली में, शाहजहाँपुर में, पौड़ी गढ़वाल में, ललितपुर में। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही होगा, शाहजहाँपुर में जो है इसकी स्थापना की गई थी। और ये कोयला आधारित है, हालांकि पहले आदित्य बिरला बिरला ग्रुप के अंडर में ये था, लेकिन बाद में इसको रिलायंस ग्रुप ने इसको अपने अंडर में कर लिया। ठीक है, तो इस समय रोजा ताप विद्युत जो है शाहजहाँपुर में है और इसको इस ये किसके अंडर में है? रिलायंस के। अगला है, किस राज्य सरकार द्वारा किसान कल्याण मिशन शुरू किया गया है? किसान कल्याण मिशन इसकी स्था इसका जो है ये जो प्रोग्राम है ये उत्तर प्रदेश के द्वारा शुरू किया गया है और ये कब शुरू किया गया? 2021 में। और आपको पता होगा कि 2022 में तक कहा गया था कि किसानों की आय को दोगुना करना है, लेकिन अभी तक दोगुना हो नहीं, जबकि 2023 चल रहा है। ठीक है, दोगुना किसानों की आय दोगुना हो नहीं पाई। तो ये जो है किसान कल्याण मिशन शुरू किया गया था उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा 2021 में शुरू किया गया था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित राज्यों में से कौन से उत्तर प्रदेश के सीमावर्ती राज्य हैं? तो आपने अगर यूपी का मैप देखा होगा तो आप देख रहे होंगे कि उत्तर में अगर देखेंगे तो हमारा यूपी जो है सहार यूपी का जो सहारनपुर है वो हिमाचल प्रदेश से लगता है, तो हिमाचल प्रदेश से बॉर्डर बनाता है। अगर हम पश्चिमी क्षेत्र में देखेंगे तो हरियाणा से बनाता है, दिल्ली से बॉर्डर बनाता है। इसके बाद अब जब हम थोड़ा सा और आएंगे दक्षिण की तरफ तो आपको पता होगा राजस्थान से भी बनाता है, तो राजस्थान यहाँ पर मिल गया हमको, राजस्थान से बॉर्डर बनाता है। जब और हम दक्षिण में जाएंगे तो एमपी पड़ेगा और हम हमारा जो हमारे जो यूपी का झारखंड है वो चार राज्यों से सीमा साझा करता है, जिसमें से दो तो आपके हो गए ये छत्तीसगढ़ और झारखंड, और एक है आपका बिहार और एक उड़ीसा, मध्य प्रदेश। ठीक है, तो इस हिसाब से यहाँ पर हम देखेंगे कि जो है बी सी डी ये बनेगा, ये तीन जो हैं उत्तर प्रदेश के साथ सीमा साझा करते हैं और उत्तर प्रदेश कुल मिलाकर के आठ राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश के साथ सीमा साझा करता है। इस डाटे को डाटा को भी आप याद रखिए। तो ऑप्शन इसका सही हो जाएगा B C D. B C D किसमें दिया है? ऑप्शन नंबर बी में। अगला देखते हैं, बुंदेलखंड के निम्नलिखित नृत्यों में से कौन सा एक नृत्य पुत्र जन्मोत्सव पर किया जाता है? तो बुंदेलखंड का एक नृत्य है ख्याल नृत्य, जो कि पुत्र के जन्मोत्सव पर किया जाता है। ठीक है, अगला है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। उत्तर प्रदेश में महिला कल्याण एवं बाल विकास के लिए प्रशासनिक मशीनरी के रूप में वर्ष उन्नीस सौ अट्ठासी में बाल विकास सेवा एवं पुष्टा निदेशालय की स्थापना की गई थी, तो इसकी स्थापना जो है उन्नीस सौ अट्ठासी में की गई थी, राइट, ये सही है। इसके बाद उत्तर प्रदेश में वर्ष उन्नीस सौ नवासी में महिला एवं बाल विकास विभाग की स्थापना की गई, तो ये भी सही है। तो इसका मतलब है कि ये दोनों स्टेटमेंट जो हैं वो सही हैं। ऑप्शन नंबर देखिए किसमें दिया गया है, सी पे दिया गया है, ये दोनों सही हैं। अगला देखते हैं, वीवी गिरी राष्ट्रीय श्रम संस्थान कहाँ पर स्थित है? आगरा में, कानपुर, नोएडा में या बरेली में? तो ये स्टैटिक क्वेश्चन है, आपको याद हो इसको करना पड़ेगा। चौरानवे का सी है, नोएडा में वीवी गिरी राष्ट्रीय श्रम संस्थान स्थित स्थापित है। अगला है पंचानवे क्वेश्चन, पंचानवे नंबर, निम्नलिखित स्थानों में से कहाँ पशु चिकित्सा पॉलीक्लिनिक स्थापित किया गया है? गोरखपुर या मुजफ्फरनगर या वाराणसी या सैफई? आपको ऑप्शन दिए गए हैं, यहाँ पर कूट दिए गए हैं, बताना है केवल एक दो, केवल दो, केवल एक तीन या उपयुक्त सभी। ठीक है, तो ये इसका जो आंसर होगा वो उपयुक्त सभी, सभी जगह पर जो है पशु चिकित्सालय स्थित स्थित हैं। 2000 के ऊपर जो हैं हमारे उत्तर प्रदेश में पशु चिकित्सालय हैं। 96 नंबर का क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। उत्तर प्रदेश को 20 कृषि जलवायु क्षेत्रों में वर्गीकृत किया गया है और दूसरा है उत्तर प्रदेश में कुल कृषि पारिस्थितिकी क्षेत्रों की संख्या 9 है। तो दोस्तों इस तरह के क्वेश्चन दे करके बहुत ही कंफ्यूज किया जाता है एग्जामिनर के द्वारा और बहुत ही गलतियां भी ऐसे में होती हैं, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ क्या किया गया है कि डाटा को उलट दिया गया है, अर्थात डाटा को बदल दिया गया है। कृषि जलवायु क्षेत्र की बात करेंगे तो 9 होंगे, ठीक है, यहाँ पर क्या होगा 9, और अगर हम पारिस्थितिकी क्षेत्रों की बात करेंगे तो यहाँ पर होगा 20। ये डाटा उलट दिया गया है, ठीक है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो ना तो ए सही है, ना तो पहला सही है ना तो दूसरा सही है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला है 1911 में लखनऊ में स्थापित कला एवं शिल्प महाविद्यालय के किस प्राचार्य को महाविद्यालय का सूर्य कहा गया है? तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, नेथोलियन हर्ड को, असित कुमार हलदार को, सुधीर रंजन खस्तगीर को, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो सी है सुधीर रंजन खस्तगीर, इनको जो है कला एवं शिल्प महाविद्यालय के आ, का सूर कहा जाता है, ठीक है। इन किसको? सुधीर रंजन खस्तगीर को कहा जाता है, राइट। अगला देखते हैं, अगला है वंदे मातरम योजना का संबंध किससे है? तो वंदे मातरम विद्यालय में राष्ट्रवाद की शिक्षा से, गर्भवती महिलाओं को निःशुल्क उपचार से, गरीबों को पक्के आवास उपलब्ध कराने से। तो यहाँ पर इससे तो मतलब होगा नहीं, क्योंकि वंदे मातरम शब्द से आप थोड़ा सा अंदाज़ा लगाइए, माँ के माँ की वंदना की जा रही है, तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि चूँकि ऐसा भी राष्ट्रवाद जैसी कोई तो अभी बात चल नहीं रही वंदे मातरम या वंदे मातरम चल उस समय था, आधुनिक भारत जब पढ़ते हैं हम लोग, और उस समय जब बंगाल विभाजन हुआ था उसके बाद वंदे मातरम बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हुआ और कुछ बहुत सारे समाचार पत्र पत्रिकाएँ भी वंदे मातरम के नाम से जारी की जाती हैं। लेकिन अगर हम हाल ही की बात करें तो गर्भवती महिलाओं के निःशुल्क उपचार से ये रिलेटेड है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इसका आ, सही होगा। और ये जो योजना है वंदे मातरम, ये शुरू की गई थी 9 फरवरी 2004 से, ठीक है। अगला है उत्तर प्रदेश उर्दू अकादमी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? उन्नीस सौ उनचास में, उन्नीस सौ बहत्तर में, उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ नवासी में। इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, उन्नीस सौ बहत्तर में। बड़ा कन्फ्यूज़न हो, होगा, लोग गलत भी कर सकते हैं, लोग बहुत सारे लोग तो उन्नीस सौ नवासी भी लगा सकते हैं। क्यों? क्योंकि उन्नीस सौ नवासी में उत्तर प्रदेश की दूसरी जो राजकीय भाषा है वो उर्दू को कहा माना गया था, तो वो बात अलग हो गई। लेकिन यहाँ पर उर्दू अकादमी की स्थापना जो है उन्नीस सौ बहत्तर में की गई थी, इस बात को याद रखिए, ऑप्शन नंबर बी। अगला है उत्तर प्रदेश में अफीम का सबसे बड़ा उत्पादक जिला है गाजीपुर, वाराणसी, बाराबंकी। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी सही होगा, बाराबंकी। उत्तर प्रदेश के दो ही जिले हैं जहाँ पर अफीम उत्पादन होता है, एक बाराबंकी और एक गाजीपुर। लेकिन अगर आपसे सवाल किया गया होता कि उत्तर प्रदेश का एकमात्र अफीम का कारखाना कहाँ पर स्थित है, तो वो फिर आंसर हो जाता है गाजीपुर। तो अफीम उत्पाद, अफीम का जो एकमात्र कारखाना है वो गाजीपुर में है और दो ही जिलों में अफीम का उत्पादन होता है, लेकिन दोनों में अगर अधिक की बात की जाएगी तो बाराबंकी सही होगा, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला है भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान की स्थापना कब हुई थी? चार ऑप्शन दिए गए हैं, आपको बताना है।
तो भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान की स्थापना उन्नीस सौ बावन में की गई थी और कहाँ पर की गई थी दोस्तों? ये कहाँ पर है? लखनऊ में है, याद रखिए कहाँ पर है? हमारे यूपी की राजधानी लखनऊ में। अगला है, उत्तर प्रदेश में बनाए गए मंडलों की नवीनतम संख्या कितनी है? अठारह मंडल हैं और जिले कितने हैं दोस्तों? पचहत्तर जिले हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद अगला है उत्तर प्रदेश एनआरआई यानी अप्रवासी भारतीय विभाग का गठन कब किया गया था? जुलाई 2014 में, जुलाई 2015 में, जुलाई 2026 में, जुलाई 2020 में। तो उत्तर प्रदेश एनआरआई विभाग का गठन जो है जुलाई 2014 में किया गया था, इसको याद रखिए। अगला है बटेश्वर, बटेश्वर नामक स्थान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। बटेश्वर यमुना के तट पर स्थित मंदिरों का शहर है, अच्छा ये सही है। इसके बाद बटेश्वर अपने वार्षिक पशु के लिए प्रसिद्ध, हाँ बटेश्वर मेले में जो है पशु मेला है ये। बटेश्वर बाईसवें जैन तीर्थंकर नेमीचंद का जन्म स्थान भी है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो ये तीनों जो है नंबर जो हैं, तीनों बातें जो हैं एकदम सही हैं, तो उपयुक्त सभी ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। तो हम लोगों ने यहाँ पर कुल मिलाकर के जो है 104 क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए हैं और जैसे कि आपको मैंने पहले बताया कि 140 क्वेश्चन होते हैं, तो 140 में मैंने कुछ जो है करंट अफेयर के यहाँ पर स्किप कर दिए थे क्योंकि वो अभी वर्तमान की दृष्टि से मुझे प्रासंगिक नहीं लगे। इसके साथ साथ मैंने रीजनिंग के और कुछ मैथ के क्वेश्चन थे उनको स्किप किए हुए हैं, इसलिए आपको 104 क्वेश्चन यहाँ पर मैंने सिर्फ सामान्य अध्ययन के यहाँ पर कंप्लीट कराए हैं। हालांकि मैथ के और रीजनिंग के मैं अलग से वीडियो लेकर के आ सकता हूँ अगर आप कमेंट करें तो, ठीक है। वीडियो तो कैसा लगा, अगर आपको पसंद आया हो तो आप इसको लाइक शेयर जरूर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।